गुजरात में विधायक जिगनेश मेवानी के गिरफतारी के खिराफ चंद्रपूर शहर जिला कॉंग्रेस कमिटी वा अनुसूचित जाती विभाग की ओर से विरोध प्रदर्शन किया गया आसाम पुलीस ने गुजरात राज के पालमपूर से विधायक जिगनेश मेवानी को गिरफतार किया विधायक जिगनेश को केवल एक ट्वीट के आधार पर गिरफतार किया गया जबकि उन्होंने कोई अपराद नहीं किया है पुलीस की इस ताना शाही हरकत पर हर स्तर से विरोध किया जा रहा है अखिल भारतिय राश्रिय कॉंग्रिस के अनुसुची जाती विभा के राश्रिय अधेक्ष राजेश लिलोठिया ने एक राश्रिय वैपी विरोध आंदुलन की निर्देश दिये थे इसके ताहत कॉंग्रिस के प्रदेश अधेक्ष नाना पटोले और अनुसुची जाती विभा के प्रदेश अधेक्ष सिद्धार थत्तिय अंबीरे ने जिलास्तर पर आंदुलन करने के निवदेश दिये जिसके चलते चंद्रपूर नगर जिला कॉंग्रिस कमिटी अनुसुची जाती विभा के उरसे आंदुलन किया गया और गिरिफ्तारी के विरोध में नारे लगाए गये और जिलादीकारी के माध्यम से राज़िपाल को निवी दंदिया गया भाजबर सिरकार भारतिय सविधान में लोगों के मोलिक अधिकारों अभिवेक्तिव स्वतिंत्रता पर बंदी लगाने का दबाव डालने का प्रयास कर रही है इस दोरान ऐसा महाराश्यर प्रदेश उपादेक्शन उसुची चाती कॉंग्रेस की अश्विनी खोबरागड अटक करने ताली ये तर व्यक्ति स्वतंत्रा वर आणा घलने सा आणी दबाव अनने सा प्रयात जो बीजेपी सरकार करता है यह बीजेपी सरकार सा आमी निशेद करने साथी इतेयाच जमलेलाम चंद्रपूर शहर कॉंग्रेस तरफे आमचे अध्यक्ष रामभाय अतिवा इस आउसर पर शहर कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष रामुतिवारी महला कॉंग्रेस प्रदेश सचिव नम्रता ठीमसकर महाराष्ट्र प्रदेश उपादेक्ष अनुसुची जाती विभाक कॉंग्रेस के अश्विनी खोब्रागडे सेवादल जिलाधेक्ष महीलास्वाती त्रिवेदी भालचंद्र भाव दानव अल्पसंख्यां के प्रदेश सचिव मलक शाकिर सुनिता धोटे वानिदारला क काशिब भाई पुजा अहुजा लता बारापात्रे नेहा मिश्रा वैभर अघारते स्वपनिल शीवंदे प्रकाश देश प्रतार नवशाथ शेक मोनुराम टेक सागर खोब्रागडी राहुल सुरेवन शी दुर्गेश कोडाम केतन दूशेलवार के साथ कॉंग्रेस के भी फ्रंटल और्गेनाइजेशन के पदाधिकारी वे कारे करता होगी